आज हम जानेंगे कि shell, subshell एंड ऑर्बिटल क्या होते हैं और किस तरीके से हम इसे डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। shell, जिसे ऑर्बिट या एनर्जी लेवल भी कहा जाता है, ये वो वेल डिफाइंड सर्कुलर पाथ होता है जिसमें इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व्स करते हैं around the nucleus of an atom. जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि हमारे पास ये एक एटम है जिसमें सेंटर में पॉजिटिवली चार्ज न्यूक्लियस है। न्यूक्लियस के बाहर जो फर्स्ट shell है इसे के shell कहा जाता है, सेकेंड shell को एल कहा जाता है, थर्ड shell को एम, फोर्थ shell को N and so on. K shell जो कि फर्स्ट shell होता है और न्यूक्लियस के सबसे करीब होता है, यही वजह है कि फर्स्ट shell में मौजूद इलेक्ट्रॉन की एनर्जी सबसे कम होती है और ये सबसे ज़्यादा स्टेबल होते हैं। जैसे जैसे हम सेकेंड ऑर्बिट, थर्ड ऑर्बिट की तरफ बढ़ते जाएंगे, मीन्स न्यूक्लियस से ऑर्बिट का डिस्टेंस बढ़ने की वजह से उसमें मौजूद इलेक्ट्रॉन की एनर्जी इंक्रीज होती जाएगी और इनकी स्टेबिलिटी कम होती जाएगी। अगर मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन की बात की जाए तो के shell यानी फर्स्ट shell में मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन 2 होते हैं, सेकंड shell यानी एल में मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन 8 होते हैं, थर्ड shell यानी एम shell में मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन 18 होते हैं, फोर्थ shell यानी एन shell में मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन 32 होते हैं एंड सो ऑन। किसी भी shell में मौजूद नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को फाइंड आउट करने के लिए जो हम फार्मूला यूज़ करते हैं वो है टू एन स्क्वायर। चलिए जानते हैं कि subshell क्या होता है। subshell जिन्हें सब एनर्जी लेवल या सब ऑर्बिट भी कहा जाता है, by definition a sub orbit is a sub division of electron shell separated by electron orbitals. हमारे पास shell जो कि K L M N and so on है, इन फर्दर सब डिवाइड किया जाता है सब सेल्स में।
और इन सब सेल्स को रिप्रेजेंट किया जाता है एस पी डी एफ से। S means soft, P means principal, D means diffuse and F means fundamental. अब यहाँ पर एस जो हमारे पास subshell होता है ये स्फेरिकल शेप का होता है और इसमें maximum number of electron two होते हैं। पी जो है subshell ये हमारे पास होता है डम्बल शेप का और यहाँ पर maximum number of electron six होता है। डी जो हमारे पास subshell है ये डबल डम्बल शेप का होता है और इसमें maximum number of electron ten होता है। और हमारे पास जो एफ subshell होता है इसका स्ट्रक्चर कॉम्प्लेक्स होता है और maximum number of electron fourteen होता है। स्क्रीन पर आप shell और subshell को देख सकते हैं। याद रखें कि जो हमारे पास shell का नंबर होगा उतने ही उसमें subshell भी मौजूद होंगे। जैसे कि अगर फर्स्ट shell की बात की जाए, क्योंकि ये फर्स्ट shell होता है यानी के shell, तो यहाँ स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि subshell भी इसमें सिर्फ वन ही है, that is as subshell. अगर बात की जाए सेकंड shell यानी एल shell की, तो ये सेकंड नंबर का होता है। यही वजह है कि इसमें मौजूद नंबर ऑफ subshell भी टू ही है, that is as two and two P. Third shell यानी एम shell की बात की जाए तो एम shell में क्योंकि ये थर्ड नंबर का shell होता है और यहाँ आप देख सकते हैं कि ये फर्दर सब डिवाइड हो रहा है थ्री सब सेल्स में, यानी जितना जो नंबर होगा shell का उतने ही उसमें मौजूद सब सेल्स भी होंगे। What are orbitals? By definitions, it is a three-dimensional probability space around the nucleus of an atom where the possibility of electron cloud is maximum. यानी ऑर्बिटल्स वो हमारे पास न्यूक्लियस की गिल्स स्पेस होता है जहाँ पर इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की चांसेस सबसे ज़्यादा होता है। ठीक है, ये थ्री डायमेंशनल स्पेस होता है, means along X Y and Z axis हमारे पास इलेक्ट्रॉन के पाए जाने के चांसेस होते हैं। और ये जिस स्पेस में इलेक्ट्रॉन के पाए जाने के चांसेस सबसे ज़्यादा होते हैं उसे ऑर्बिटल कहा जाता है।
अगर बात की जाए टाइप्स ऑफ ऑर्बिट्स की, जैसे कि हमने डिस्कस किया है कि एस ऑर्बिटल जो कि स्फेरिकल होता है शेप में, और ये जो होता है इसके सिर्फ एक ही ऑर्बिटल होते हैं, that is as S orbital. P subshell for the sub divide होता है थ्री ऑर्बिटल्स में, that are P X, P Y and P Z. ये जो थ्री ऑर्बिटल्स होते हैं इनकी मैग्नेटिक फील्ड्स में हमारे पास डिफरेंट डायरेक्शंस होती हैं। P X along X axis, P Y along Y axis and P Z along Z axis होता है। यही वजह है कि ये हमारे पास थ्री डिफरेंट डायरेक्शंस शो करते हैं इन मैग्नेटिक फील्ड्स में। अगर बात की जाए डी subshell की, तो इसमें हमारे पास फाइव ऑर्बिटल्स होते हैं, that are D X Y, D Y Z, D Z X, D Z square and D X square minus Y square. यहाँ पर डी जो ऑर्बिटल होते हैं फाइव डिफरेंट डायरेक्शन शो करते हैं मैग्नेटिक फील्ड्स में। अगर बात की जाए एफ subshell की, तो एफ subshell फर्दर डिवाइड होता है सेवन ऑर्बिटल्स में और इनकी बहुत ही कॉम्प्लेक्स शेप होती है और इसमें ये हमारे पास मैग्नेटिक फील्ड में सेवन डिफरेंट डायरेक्शन शो करते हैं। I hope आज जो आपने हमारा यूट्यूब चैनल Taiyari Tips के माध्यम से जो आपने खास knowledge गेट की, इसी तरह के और इम्पोर्टेंट knowledge गेट करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और किसी वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आप हमारे Telegram channel at the rate Taiyari Tips पर ज्वाइन करें। Thank you for my watching video. अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और।